हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू एफेम निउस आखिरकार दो दिनों की भारी वारिश के बाद इंडिया उस्टेलिया वंडे सीरीज का दूसरा वंडे स्टार्ट होई गया कोलकत्ता में पिछले दो दिनों से भारी बारिश हो रही थी इस कारण यह मैच होने की संभायम नहीं कम ही थी दोनों ही टीम में अभ्यास भी नहीं कर पाई थी लेकिन फाइनली बारिश रुख गई और कह समय से मैच शुरू हो गया भारत ने टॉष जीत कर पहले वललेवाजी करने का फैसला लिया, टीम इंडिया की ओअड से उपनिक करने रोई शर्मा और अजिंक्या राणे उतरे हार्ती टीम में कोई भी परिवर्तन नहीं किया गया है और अजिंक्या राणे और मनीश मेंडे को एक बार फिर मौका दिया गया है वहीं रविंद्र जड़ेजा को फिर इस मैच में आराम दिया गया है पहले मैच में हार्दिक पांडिया द्वारा बुरी तरह पिटने वाले उस्टिलियन गेंदवाज एडम जंपा को इस पार प्लेंग 11 में जगें नहीं मिल सकी भारत की शुरुआत बेहदी धीमी रही और पहले 5 आवर्स में मात उन्नी सरहनी बने छटे ओवर की पहली गेंद पर रोई शर्मा कैच आउट हो गया इसके बाद क्रीच पर वल्ले वाजी करने विराट कोली आये इसके बाद दौने वल्ले वाजों ने समल कर खेलते हुए 15 ओवर में टीम को एक विगेट के नुकसान पर भैतर रनों तक पहुचाया अजिंक्या राणे और विराट कोली ने समल कर खेलते हुए टीम का स्कोर आगे बढ़ाया और दौनों के वीच 102 रनों की शतकी शाज़ेतारी हुई 24 ओवर में राणे रन आउट हो गए आउट होने से पहले राणे ने 65 गेंदों में 7 चौके लगा कर 55 रन बनाए इसी के साथ राणे के वंडे क्रिकेट में 20 हज़ शक तक भी पूरे हो गए राणे के आउट होने पर मनीश फंडे बनलेवाजी करने आए लेकिन मनीश फंडे आज भी कुछ कमाल नहीं कर पाए और मातर तीन रनों पर ही आउट हो गए इसके बाद गेदार जादर मैदान पर आए है भारत का स्कोर 29 होवर्स में तीन विकेट के नुकसान पर 141 रन हो गया है और विराट कोली 65 ट्रोनों पर खेल रहे हैं दोस्तो किर्केट अपडेट्स के लिए FM न्यूज को सब्सक्राइब करें इस्टे कनेक्टेड इस्टे अपडेटेड